हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो मेरे एक टैंक के ऊपर होने वाला है, जो कि बहुत ही स्मॉल सा टैंक है, पर इसकी जो फिशेज़ है वो बहुत ही यूनिक है, बहुत ही रेयर वेराइटी की फिशेज़ है। आज मैं आपको सबसे रेयर वेराइटी के एंजल्स दिखाता हूँ। तो आप ये देख रहे हैं, ये ब्लू एंजल्स है और अभी इसकी पैटर्न जो है वो लाजवाब आई हुई है। तो ये वाला टैंक का बहुत दिन से अपडेट भी नहीं आया था, तो ये एक अपडेट वीडियो होगा इस प्लांटेड टैंक का। तो हमारे पास दो प्लांटेड टैंक है, आपको पता होगा, एक अमेजन सॉइल में, एक हमारा देसी मिट्टी में है, ठीक है। तो दोनों के ऊपर चर्चा करेंगे, पर किसी और वीडियो में दूसरा वाला टैंक मैं दिखाऊंगा आपको। इस वीडियो में ये डेढ़ फीट का टैंक जो कि अमेजन सॉइल में इसके प्लांट लगी हुई है, इसके ऊपर आज हम सब चर्चा करेंगे, ठीक है। तो आप अगर प्लांटेड टैंक बनाना चाहते हैं तो आप एक फीट से भी शुरुआत कर सकते हैं, डेढ़ फीट से भी कर सकते हैं। तो ये मेरा पहला प्लांटेड टैंक था जो कि डेढ़ फीट के से मैंने शुरुआत किया था। इसमें दो तीन वेराइटी की प्लांट्स लगी हुई है। एक है ये जो सामने में देख रहे हैं हरी पत्ती में, मतलब पत्ती तो सारी हरी ही होगी, एक एनुवियस प्लांट है और एक ये ग्रॉस टेल कुछ ऐसे ही प्लांट बोलता है। और नीचे जो मिट्टी है वो अमेजन सॉइल है, यानी वो थ्री हंड्रेड रुपीज़ के जी मिलता है और इसमें चार के जी सिर्फ इसमें वो नीचे सॉइल जो है वो लगा हुआ है, ठीक है। इसमें फिशेस कौन सी है, तो ये डायमंड वेल्टेल एंजल्स है। उसके बाद इधर एनुवियस प्लांट है, एक और डायमंड वेल्टेल एंजल्स है, आप देख ही सकते हैं, ज़बरदस्त खूबसूरत है। और ये है ब्लू एंजल्स, बहुत ही रेयर वेराइटी की फिशेज है, मतलब बहुत ही रेयर मिलती है, कभी-कभी आती है। तो एक ही था उनके पास, तो काफ़ी दिन से है मेरे पास, अभी थोड़ी इसकी साइज़ भी बढ़ गई है। तो मैं इस टैंक में बस एंजल फिशेज रखा हूँ, क्योंकि प्लांटेड टैंक के लिए सबसे अगर सबसे बेस्ट मेरे अकॉर्डिंग टू अगर फिश है तो वो दो फिशेज है, एक तो डिस्कस फिश, दूसरा एंजल। डिस्कस हमारे शहर में कोई शॉपकीपर लाता नहीं है, रखने का भी मन होता है तो लाता ही नहीं है। एंजल्स हमेशा अवेलेबल रहता है, पर ये रेयर वेराइटी की ये जो ब्लू एंजल्स है ये अवेलेबल नहीं रहता है। फिलहाल अभी एक है हमारे पास, तो बहुत खुशी का बात है। तो एंजल्स बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही खूबसूरत फिशेज होता है। आप देख सकते हैं इस प्लांटेड टैंक में मैंने मनी प्लांट का बहुत बखूबी इस्तेमाल किया है। नीचे मनी प्लांट्स की रूट है, बहुत बड़ी गई है रूट, और ऊपर मनी प्लांट्स देखिए कितनी ग्रो हो चुकी है अभी, मतलब ऊपर हो ही रही है ग्रो। अभी मैं ये पूरा ढक दूंगा मनी प्लांट से ताकि बहुत अच्छी भी दिखे और प्लांटेड टैंक में, और प्लस मनी प्लांट लगाने के बहुत फ़ायदे हैं। ये पोथोस क्या करता है, आपके अमोनिया जो बिल्ड होता है वेस्ट वगैरह से उसको कंट्रोल करता है, नाइट्रेट को नहीं बढ़ने देता और एक प्योर ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है आपके वाटर में। तो मनी प्लांट अगर आप लगाना चाहें तो लगाएं, आपको पत्ती ऊपर रखना है और इसकी जो जड़ है, रूट है, वो पानी के अंदर आपको डिप करके रखना है, ठीक है। तो आप मनी प्लांट्स में आप गप्पी वगैरह रख सकते हैं, मौली वगैरह रख सकते हैं, उसके फ्राई को रख सकते हैं, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा से रहेगी और उसे भरपूर नेचुरल ऑक्सीजन मिलेगा। अभी मैं आपको मौली फिश के फ्राई का भी थोड़ा सा झलक दिखाऊंगा आपको इस वीडियो में। तो ये मनी प्लांट है, देख सकते हैं कितनी हरी और ज़बरदस्त तरीके से बढ़ रही है मेरी हरी भरी मनी प्लांट्स, जिसको पोथोस बोलते हैं। तो आप मनी प्लांट लगाएं ड्रिप टूट में ऐड करके, आप देख सकते हैं नीचे तक रूट गया हुआ है। देखिए कितनी सारी रूट है, कितनी सारी रूट है, ठीक है। और प्लांट्स में अगर ज़ीरो कार्बन डाइऑक्साइड वाला प्लांट लगाना है तो एनुबियस बेस्ट है, और एक ग्रीन वाला है, ठीक है, वो मदर्स टंग इसको बोलते हैं, तो वो भी रख सकते हैं आप, बहुत ही अच्छी पौधा होता है। और मनी प्लांट तो ऑब्वियस सी बात है बहुत अच्छी है ही। आप देख सकते हैं इधर जो है मेरे पास कुछ फ्राई थे, आपको पता है। अभी इसमें थर्टी फ्राई है मॉली फिशेस के, और जो कि एक भी डेथ नहीं हुई है और अभी थोड़ी बढ़ भी रही है। धीरे धीरे मैं थोड़ा थोड़ा ज़्यादा जो फ़ूड देता हूँ तो इसलिए आप देख रहे होंगे नीचे थोड़ा गंदगी है, पर उससे भी कोई लॉस नहीं होने वाला है। ये हमारी एक बेटा फिशेस है जिसका बहुत दिन से वीडियोज़ आया नहीं है, क्योंकि ये टैंक बहुत पुरानी है और अच्छी दिखती नहीं है स्क्रीन पे, इसलिए मैं इसका वीडियो नहीं बनाता हूँ। आप देख सकते हैं दिखेगी नहीं, बस एक ऐसे ही रखा हुआ था तो मुझे मिल गया था शॉपकीपर वाले से ही। तो एक फाइटर फ़िश मैंने ऐसे ही रख लिया। ये फोर्टी रुपीज़ की नॉर्मल सी फाइटर फिशेज है, कोई वेलटेल क्राउन वाली नहीं है। तो आप ये एंजल फिशेस को क्या फ़ूड देंगे, तो मेरे अनुसार आप ब्लड वॉर्म्स दे सकते हैं। इसकी टैंक मेट्स वगैरह आपके विडो टेट्रास हो जाएँगे, फिर विडो टेट्रास के साथ अच्छे से रह लेती है, और गोरामी वगैरह के साथ रह लेगी, खास करके डुआप गोरामी सब के साथ। वैसे अगर आपको टैंक रखना है तो एंजल फिशेस का एक अलग से ही टैंक रखें। एक और वेराइटी के एंजल फिशेज है हमारे पास, अभी इसी वीडियो में थोड़ा सा आप देख लेंगे। और प्लांट्स ग्रो करना है तो आपको 9 वाट का लाइट या उससे अधिक वाट का एक नॉर्मल सा सी एफ एल लगाएँ, आपका मनी प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो करेगा, ठीक है। एक और वेराइटी की मैं एंजल फिशेस की आप सबको बात कर रहा था, तो ये तो दो वेराइटी मैं दिखाया, ये तीसरी वेराइटी है हमारे पास। इसको टक्सीडो एंजल्स बोलते हैं, टक्सीडो ब्लैक एंजल्स, और ये है टक्सीडो मार्बल एंजल्स, ठीक है। इस पर वाइट कलर का है, तो ये दोनों भी बहुत बड़ी हो रही है और आप देख सकते हैं बहुत खूबसूरत है, मतलब बहुत ज़्यादा ही सुंदर लगती है एंजल फिशेस। तो काफ़ी रेयर वेराइटी की एंजल फिशेस है और ये ब्लू एंजल्स है। ब्लू एंजल्स और मिलेगा तो हम ज़रूर लाएंगे, ठीक है। तो ये छोटा सा एक अपडेट था कि मेरी प्लांटेड टैंक फिलहाल ठीक है, बहुत अच्छे से ग्रो हो रही है प्लांट्स वगैरह। आपको प्लांटेड टैंक बनाना है तो मैं ए टू जेड बना सकता हूँ। और कम्युनिटी पोस्ट में एक पोस्ट डाला था कि सिकलेट का सेटअप करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, आप सब जरूर कमेंट करके बताएं, ठीक है। आप कम्युनिटी पोस्ट चेक कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तब तक के लिए thank you, take care and bye bye.